अस्सलाम वालेकुम I hope you are are fine. आज की वीडियो में मैं Straight trouser की कटिंग करूँगी। ये ट्राउज़र के लिए मैंने कपड़ा जो है फोर फोल्ड कर लिया है और सबसे पहले मैं ऊपर दो इंच है वो नेफ़े के लिए निशान लगा लूँगी उसका। ये Straight trouser की कटिंग बहुत ही इजी मेथड से मैं बता रही हूँ आपको। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान तरीका है। अब दो इंच के फासले पे जब मैंने वो निशान लगा लिया तो नीचे से मुझे टोटल थर्टी सिक्स चाहिए। तो उससे पहले मैं नीचे पाँचे के लिए भी दो इंच जो है वो निशान लगा लूँगी दो इंच के फासले पे। और इनके सेंटर में मुझे, मेरी टोटल लंबाई जो है वो छत्तीस इंच है और दोनों निशानों को मिला के टोटल लेंथ फोर्टी इंच बन जाएगी। ऊपर से नीचे जो है वो मैंने पहले बारह इंच का मैंने निशान लगा लिया है और उसकी साइड से मैंने चौड़ाई जो है वो दो इंच के फासले पे करके तो मैंने इस शेप में जो है वो निशान लगा लिए हैं। अब ये जो हमने शेप बनाई है निशान लगा कर इसके सेंटर में राउंड इस तरह से हमने कर लेना है इसका। और नीचे पांचे की चौड़ाई जो है वो मैंने ग्यारह इंच पे जो है वो निशान लगाया है क्योंकि ये बिल्कुल लूज़ और Straight trouser है तो इसकी चौड़ाई मैंने ज़्यादा लिखी है। ये ऊपर दो तीन निशान मैं इस तरह से लगा लूँगी और फिर इस तरह से उसके साथ जो है वो मैच कर दूँगी। और ये निशान हमारे लग गए हैं। अब इसके बाद मैं इसकी कटिंग करूँगी। या मैं इसकी कटिंग कर दूँगी यहाँ से बिल्कुल जहाँ हमने निशान लगाए हुए हैं। और कटिंग करने के बाद जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट है ट्राउज़र का, उसकी मैं एक इंच के पास पे कटिंग करूँगी। अब ये कटिंग के बाद मैं आपको उसका बताती हूँ। उससे ट्राउज़र की जो है वो शेप अच्छी आती है जब हम फ्रंट साइड से जो है वो तिरछी कटिंग उसकी कर लेते हैं। ये हमारा फ्रंट साइड है और इसकी फ्रंट की जो है वो सिंगल साइड पहले हम उठाएंगे। ये सिंगल साइड है और सेंटर में जो हमारी दो पार्ट है ना, उस पर हम उसकी कटिंग करेंगे, एक इंच के फासले पे तिरछी कटिंग। ये ट्राउज़र की मैंने जो एक पार्ट है वो मैंने ऊपर कर लिया है और सेंटर वाले टू पार्ट्स को मैं एक इंच का निशान लगा के तो इसकी मैं तिरछी कटिंग कर लूँगी और इसके बाद हमारे ट्राउज़र की जो कटिंग है वो मुकम्मल हो जाएगी। बहुत ही आसान तरीके से ये बताया गया है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिलता है। लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। हमारी नई वीडियो आने तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।